तो बच्चे अगर हम आज के सेशन की बात करें तो आज हम यहाँ पे आपके दो फाइलम डिस्कस करने वाले हैं जो क्या है, coelenterata एंड Ctenophora. Coelenterata का एक और नाम है जिसको आप क्या बोलते हो यहाँ पे, या तो आप coelenterata बोलोगे या आप इनको क्या बोलोगे, निडेरिया। दोनों नाम के पीछे एक लॉजिक है, क्यों इस फाइलम का नाम coelenterata एंड cnidaria पड़ा वो अभी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर आप बात करो तो ये कैसा होगा, इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट का मतलब क्या है कि यहाँ पे एक ही ओपनिंग होगी, उसी से आप, अ, खाना भी खा रहे हो एज वेल एज एक्सक्रीशन भी कर रहे हो, तो ये कैसा है, इनकम्प्लीट है। अब अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम एब्सेंट है तो सोचो ये कैसे रेस्पिरेशन करेगा, ये कैसे करेगा बेटा आपका यहाँ पे by the general body surface, जो आपकी organism की बॉडी है उसमें क्या होगा आपका यहाँ पे डिफ्यूजन के थ्रू रेस्पिरेशन होगा। तो अगर आपके पास एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि in coelenterata which type of symmetry is present, और आपके पास ऑप्शन में क्या गिवन है, radial symmetry, bilateral symmetry, asymmetrical और नन ऑफ the above, तो आपका आंसर क्या चला जाएगा, रेडियल symmetry चला जाएगा। लेकिन अगर एग्जामिनर ने वहां पे बाई रेडियल symmetry भी दिया है तो आपका मोर अप्रोप्रिएट क्या होगा, बाई रेडियल symmetry होगा। क्लियर होगा इतना पॉइंट हम सबको। हेलो बच्चे लोग, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मेधा जोशी एंड मैं स्वागत करती हूं आपका अपने amazing platform infinity learn by Shri Chaitanya में। तो बच्चे अगर हम आज के सेशन की बात करें तो आज हम यहाँ पे आपके दो फाइलम डिस्कस करने वाले हैं जो क्या है, coelenterata एंड Ctenophora. ये जो दोनों फाइलम है, हमने जो आपका चैप्टर स्टार्ट किया है animal kingdom, हमने उसका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन डिस्कस कर लिया था। फिर हमने फर्स्ट फाइलम डिस्कस किया था जो क्या था, फाइलम पॉरीफेरा था। अब हम इसका आपका सेकंड फाइलम डिस्कस करेंगे जो क्या है आपका phylum coelenterata. तो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का सेशन। अगर हम coelenterata की बात करें तो सबसे पहले coelenterata का एक और नाम है जिसको आप क्या बोलते हो यहाँ पे, या तो आप coelenterata बोलोगे या आप इनको क्या बोलोगे, निडेरिया, है ना। आप क्या बोलते हो, सीलेंट्रेट्स, या फिर आप क्या बोलोगे, निडेरियंस बोलोगे। ये जो दोनों नाम है, चाहे आप coelenterata नाम की बात करो चाहे आप निडेरिया नाम की बात करो, दोनों नाम के पीछे एक लॉजिक है, क्यों इस फाइलम का नाम coelenterata एंड cnidaria पड़ा वो अभी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले हम इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक। सबसे पहले अगर आप सीलेंट्रेट्स के हैबिट एंड हैबिटेट की बात करो तो ये कैसे होंगे, आपके एक्वेटिक एनिमल्स होंगे। देखो पहला फाइलम क्या स्टार्ट हुआ था, पॉरीफेरा स्टार्ट हुआ था, वो कैसा था आपका, एक्वेटिक था, वहां भी आपने पढ़ा कैसा था, मोस्टली मराइन था। अब जो आपके coelenterata आए ये भी कैसे हैं आपके, एक्वेटिक हैं। आपने बोला ये भी कैसे होंगे आपके, मोस्टली मराइन होंगे। मोस्टली कैसे वाटर में प्रेजेंट होंगे आपके, सी वाटर में प्रेजेंट होंगे।
इसके अलावा ये कैसे होंगे आपके सेशाइल। सेशाइल का मतलब क्या होता है बच्चा, कि जो एनिमल है वो एक ही जगह पे खड़ा हुआ है, मतलब वो किसी सबस्ट्रेटम से अटैच होगा, तो इसको आपने क्या बोल दिया, सेशाइल। या फिर आपने बोला कि ये कैसा होगा आपका फ्री स्विमिंग, कि ये जो आपका वाटर है वाटर पे क्या कर रहा होगा, फ्लोट कर रहा होगा। इसके अलावा ये कैसे हो सकते हैं, सॉलिटरी और कॉलोनियल, या तो ये क्या होंगे, अकेले प्रेजेंट होंगे, या फिर ये आपकी कॉलोनीज में प्रेजेंट होंगे। तो ये तो किस में आ गया आपका, हैबिट एंड हैबिटेट में आ गया। अब अगर आप सेकंड अपने, अ, क्लासिफिकेशन की बात करो, सेकंड अगर आप अपने यहाँ पे कैरेक्टर की बात करो, तो यहाँ पे क्या आता है आपका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कि जो हमारा coelenterata है इसमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होगा। तो यहाँ कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको दिख रहा है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कि जो हमारी सेल्स है जो सिमिलर टाइप का आपका फंक्शन कर रही है वो आपका क्या बना देंगी, टिश्यू बना देंगी। पॉरीफेरा में अगर आपको याद होगा, पॉरीफेरा में आपने क्या पढ़ा था, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और आपका यहाँ क्या प्रेजेंट होगा, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। दोनों को कंपेयर करते हुए पढ़ो, कैरेक्टर्स आपको जल्दी से याद हो जाएंगे। इसके बाद अगर आप symmetry की बात करो तो जो हमारे सीलेंट्रेट्स होते हैं इसमें कैसी symmetry आपकी प्रेजेंट होती है, रेडियल symmetry, कि अगर आप यहाँ पे organism की बॉडी को किसी भी प्लेन से कट करो, चाहे आप उसको अपना वर्टिकल कट करो या फिर आप उसको हॉरिजॉन्टल कट करो या फिर आप डायगोनल कट करो, तो इसकी जो बॉडी होगी वो टू इक्वल हाफ्स में डिवाइडेड होगी, मतलब वो क्या देगी, मिरर इमेज देगी। तो आपके जो सीलेंट्रेट्स है इसमें कैसी symmetry प्रेजेंट होगी, आपकी रेडियल symmetry होगी। पॉरीफेरा कैसे थे, एसिमेट्रिकल थे, ये कैसे होंगे, radial symmetrical. Now next character की बात करते हैं, जर्म लेयर्स की अगर आप बात करो, जर्म लेयर्स जो एम्ब्रियोनिक लाइफ में प्रेजेंट है एंड क्या बना रही है, टिश्यूज बना रही है। ये कैसे होंगे, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल होंगे। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या है कि यहाँ पे आपकी केवल दो जर्म लेयर प्रेजेंट होगी, बाहर वाली को एक्टोडर्म बोल दिया, अंदर वाली को एंडोडर्म बोल दिया। ठीक है, सीलोम की अगर आप बात करो, सीलोम मतलब बॉडी कैविटी की अगर आप बात करो तो इनमें भी बॉडी कैविटी क्या होगी, एब्सेंट होगी। दैट्स वाई आपने क्या बोला है, कैसे एनिमल्स है, ए सीलोमेट एनिमल है। यहाँ पे भी बॉडी कैविटी क्या है, एब्सेंट है। बच्चे ये जितने कैरेक्टर्स है आपने ये बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में डिस्कस किए थे ना कि सीलोम किसको बोलते हैं, आपका डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक क्या होता है। अगर आपने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा है तो आप वापस उसको जाके एक बार देख सकते हो कि जिसमें आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन अच्छे से समझ आ जाए। ठीक है, तो आपने यहाँ पे बोला जर्म लेयर आपका क्या है, डिप्लोब्लास्टिक है। आपने बोला सीलोम क्या है, बॉडी कैविटी एब्सेंट है, तो ये कैसे होंगे, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल होंगे।
एंड डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर आप बात करो तो ये कैसा होगा, इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट का मतलब क्या है कि यहाँ पे एक ही ओपनिंग होगी, उसी से आप, अ, खाना भी खा रहे हो एज वेल एज एक्सक्रीशन भी कर रहे हो, तो ये कैसा है, इनकम्प्लीट है। यहाँ पे जो डाइजेशन होगा वो कैसा डाइजेशन होगा, intracellular and extracellular digestion. Intracellular का मतलब क्या है कि जो डाइजेशन होगा वो सेल के अंदर होगा, और एक्स्ट्रा सेल्यूलर का मतलब क्या है, डाइजेशन सेल के बाहर होगा। तो सीलेंट्रेट में आपके दोनों तरीके के डाइजेशन प्रेजेंट होंगे, सेल के अंदर भी डाइजेशन होगा आधा, और आधा डाइजेशन क्या होगा आपका, सेल के बाहर होगा। तो इतने कैरेक्टर्स हमें समझ आ गए होंगे कि यहाँ पे कैसा है आपका, हमने बोला डाइजेशन में क्या है आपका, सेल है, सेल में आपके क्या प्रेजेंट होंगे, एंजाइम प्रेजेंट होंगे, जो क्या करेंगे, फूड पार्टिकल को स्मॉलर पार्टिकल में ब्रेक डाउन करेंगे। तो यहाँ पे आपने दोनों तरीके का डाइजेशन पढ़ लिया। अब नेक्स्ट फीचर की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट फीचर क्या क्या आपका, रेस्पिरेटरी सिस्टम। यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होगा, एब्सेंट होगा। अब अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम एब्सेंट है तो सोचो ये कैसे रेस्पिरेशन करेगा, ये कैसे करेगा बेटा आपका यहाँ पे by the general body surface, जो आपकी organism की बॉडी है उसमें क्या होगा आपका यहाँ पे डिफ्यूजन के थ्रू रेस्पिरेशन होगा। डिफ्यूजन हम सबको याद होगा कि आपका जो ऑक्सीजन है वो क्या होगी, वाटर हायर कॉन्सेंट्रेशन में है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन में आएगी। तो यहाँ जो आपका रेस्पिरेशन हो रहा है वो जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू हो रहा है, और किस प्रोसेस के थ्रू हो रहा है, डिफ्यूजन के थ्रू हो रहा है, ठीक है। एंड then अगर आप सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करो तो सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होगा, एब्सेंट होगा, क्योंकि अभी organism का ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ है। अभी पहला पॉरीफेरा था, अभी coelenterata आया है, तो अभी धीरे धीरे क्या होने लगेगा आपका डेवलपमेंट होने लगेगा, इवोल्यूशन होने लगेगा, ठीक है। Then अगर आप रिप्रोडक्शन की बात करो तो यहाँ कैसा रिप्रोडक्शन होगा, एसेक्सुअल भी होगा as well as sexual reproduction भी होगा। पॉरीफेरा में भी आपने पढ़ा था कि वहाँ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी था और आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी था। तो अगर आप सीलेंट्रेट के रिप्रोडक्शन की बात करो बच्चा, तो यहाँ पे क्या होगा आपका दो तरीके की फॉर्म्स जनरली हमारे सीलेंट्रेट्स में प्रेजेंट होती है। कौन सी दो तरीके की फॉर्म्स आपकी प्रेजेंट होती है? एक तो होगी बेटा आपकी यहाँ पे पॉलिप फॉर्म, एक फॉर्म क्या है बच्चा आपका यहाँ पे पॉलिप फॉर्म, एंड दूसरी आपकी जो फॉर्म है उसको आप क्या बोलते हो बेटा यहाँ पे मेड्यूसा फॉर्म, ठीक है। आपके सीलेंट्रेट्स में दो तरीके की फॉर्म्स मिलेगी। That means ये क्या शो करेंगे, डाइमॉर्फिज्म शो करेंगे, है ना। यहाँ पे दो तरीके के क्या होगी आपकी फॉर्म्स मिलेगी। पॉलिप फॉर्म की अगर आप बात करो तो पॉलिप फॉर्म जनरली कैसी होती है आपकी यहाँ पे सेशाइल होती है। सेशाइल का मतलब क्या है कि ये किसी सरफेस से अटैच होगा, ये मूव नहीं कर सकता।
मेड्यूसा फॉर्म की बच्चे अगर आप बात करो तो ये कैसी होगी बेसिकली आपकी यहाँ पे फ्री फ्लोटिंग फॉर्म होगी। ये कैसी होगी कि ये वाटर में क्या कर रही होगी आपका फ्लोट कर रही होगी। ये पहला डिफरेंस आया। इसके अलावा दूसरे डिफरेंस की अगर आप बात करो तो इनका शेप में डिफरेंस आता है। जो हमारी पॉलिप फॉर्म है, पॉलिप फॉर्म बच्चे कैसी होगी जनरली आपकी यहाँ पे सिलेंड्रिकल होगी, ये सिलेंडर की तरह आपको दिखेगी, सिलेंड्रिकल फॉर्म है, ठीक है। एंड जो मेड्यूसा फॉर्म है वो कैसी होगी आपकी बच्चे, आपकी ये अम्ब्रेला शेप्ड होगी, अम्ब्रेला की दिखे तरह दिखेगी। आपको jellyfish याद होगी, jellyfish किसकी तरह दिखती है, अम्ब्रेला की तरह दिखती है। तो आपका पॉलिप फॉर्म कैसी थी, सिलेंड्रिकल थी, और जो आपकी मेड्यूसा फॉर्म है वो कैसी है आपकी अम्ब्रेला शेप है। इसके अलावा अगर आप रिप्रोडक्शन की बात करो तो पॉलिप फॉर्म में आपका कैसा रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होगा यहाँ पे, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एंड जो आपका मेड्यूसा फॉर्म है इसमें कैसा रिप्रोडक्शन होगा आपका यहाँ पे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। मेड्यूसा में आपका केवल कैसा होगा, सेक्सुअल होगा, और पॉलिप में कैसा होगा बच्चे आपका, ए सेक्सुअल होगा। तो एग्जाम्पल फटाफट से हमें याद हो जाने चाहिए। आपका पॉलिप फॉर्म का एग्जाम्पल क्या हो गया बेटा यहाँ पे, हाइड्रा। एंड आपका जो मेड्यूसा फॉर्म है उसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे, ऑरेलिया, जो क्या है आपकी jellyfish है। तो आपने दो तरीके की फॉर्म पढ़ी अपने coelenterata में, कौन कौन सी थी, पॉलिप एंड मेड्यूसा फॉर्म थी। अब हम बात कर रहे थे यहाँ पे रिप्रोडक्शन की, तो आपने क्या बोला कि जो पॉलिप फॉर्म है ये कैसे रिप्रोड्यूस कर रही है, एसेक्सुअली कर रही है, बडिंग के थ्रू कर रही है। एंड जो मेड्यूसा फॉर्म है वो कैसे करेगी आपका, सेक्सुअली करेगी। इसके अलावा यहाँ पे जो सेक्सेस हैं वो क्या होंगे, सेपरेट होंगे, मतलब आपका मेल एंड फीमेल क्या होगा, सेपरेट इंडिविजुअल में प्रेजेंट होगा। फर्टिलाइजेशन की अगर आप बात करो, मतलब जो फ्यूजन हो रहा है आपका स्पर्म एंड, uh, ओवम का, वो कहाँ होगा आपका, बॉडी से बाहर होगा, मतलब किसमें होगा, वाटर में होगा। तो कैसा फर्टिलाइजेशन है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। डेवलपमेंट की अगर आप बात करें तो डेवलपमेंट कैसा होगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हमने पोरीफेरा में भी डिस्कस किया था कि क्या होगा आपका यहाँ पे, जाइगोट होगा। जाइगोट क्या करेगा आपका, पहले कन्वर्ट होगा लार्वा में, देन ये लार्वा आपका किसमें कन्वर्ट होगा, एडल्ट में कन्वर्ट होगा। तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगी, लार्वा फॉर्म प्रेजेंट होगी। तो यहाँ पे आपने क्या पढ़ा, रिप्रोडक्शन कैसा पढ़ा कि जो आपका पॉलिप फॉर्म था, पॉलिप फॉर्म एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपका कर रहा है, एंड मेड्यूसा जो आपकी फॉर्म है वो क्या कर रही है आपकी यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करेगी। तो ये क्या थे बच्चे आपके जनरल कैरेक्टरिस्टिक थे किसके, हमारे coelenterata के। अब अगर हम यहाँ पे आपके यूनिक फीचर्स की बात करें कि जो आपके केवल coelenterates में मिलेंगे, उनके अलावा किसी में नहीं मिलेंगे, तो वो कौन से फीचर्स हैं आपके? सबसे पहले तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होती है आपकी? नीडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट होती है। बेटा ये जो नीडोब्लास्ट सेल्स है ये किस में प्रेजेंट है? आपके टेंटेकल्स में प्रेजेंट है। एंड ये कैसी सेल्स होती है आपकी? स्टिंजिंग सेल्स होती है। स्टिंजिंग सेल्स का मतलब क्या है कि ये क्या करेंगी? पॉइजन को सिक्रेट आउट करेगी एंड ये क्या हो जाएगी? आपका जो प्रे है, मतलब जो भी इसका शिकार है या फिर जो इसका एनिमी है, उसमें क्या हो जाएगी? आपका अटैच हो जाती है। तो ये क्या करती है आपका यहाँ पे पॉइजन प्रोड्यूस करती है। कौन सा पॉइजन प्रोड्यूस करती है आपका यहाँ पे? ये हिप्नोटॉक्सिन। ये कौन सा टॉक्सिन प्रोड्यूस करेगी आपका? हिप्नोटॉक्सिन, जो जनरली क्या करता है? पैरालाइज करता है, पैरालिसिस करता है। हमने बोला किलिंग नहीं कर रहा है, क्या कर रहा है? पैरालाइज कर रहा है। तो आपका यहाँ पे जो coelenterata था, इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है कि इसमें क्या प्रेजेंट है आपकी नीडोब्लास्ट सेल्स है, जिसमें पॉइजन प्रेजेंट है एंड ये क्या कर रहा है? पैरालिसिस कर रहा है आपका, ये टेंटेकल्स के ऊपर प्रेजेंट है। तो हमने जब ये coelenterata स्टार्ट किया था तो हमने बोला था कि coelenterata और सेकेंड नेम क्या कहा था? निडेरिया। तो इसको निडेरिया इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट है आपकी? नीडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट है। हर चीज के पीछे लॉजिक है, है ना। इनको निडेरिया क्यों बोला? बिकॉज यहाँ क्या है? नीडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट है हमारी, ठीक है। देन हम इसके नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करें तो नेक्स्ट आपका यूनिक कैरेक्टर क्या होगा आपका? प्रेजेंस ऑफ गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, कि जो हमारा coelenterata है, चाहे उसकी पॉलिप फॉर्म हो चाहे मेड्यूसा फॉर्म हो, उसमें क्या प्रेजेंट होगी? गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होगी। जैसे हमारे अंदर क्या है? एलिमेंट्री कैनाल है, इसमें क्या प्रेजेंट होगी आपकी? गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी प्रेजेंट होगी, जिसमें क्या होगी आपकी ओपनिंग होगी, जिसको आपने क्या बोला है? माउथ एंड हाइपोस्टोम, है ना। आपने इसको क्या टर्म दिया है? हाइपोस्टोम। तो हमने फाइलम का नाम क्या कहा? coelenterata कहा। क्यों coelenterata कहा? क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट है? सीलेंटेरॉन प्रेजेंट है। तो हमें दोनों नाम के पीछे का लॉजिक समझ आया। निडेरिया क्यों कहा? क्योंकि नीडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट है। coelenterata क्यों बोला? क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट है? सीलेंटेरॉन, आपकी गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी प्रेजेंट है। तो अगर आप यहाँ पे डायग्राम में भी देखोगे बच्चे, तो यहाँ पे क्या है? ये आपकी पॉलिप फॉर्म है, सिलेंड्रिकल है आपकी, एंड जो दूसरी है अम्ब्रेला शेप है, ये कैसी है? मेड्यूसा फॉर्म आपकी है। तो यहाँ पे क्या है आपका, ये बीच में आप क्या देख रहे हो, दोनों फॉर्म में अगर आप देखो तो दोनों फॉर्म में आपको क्या दिखेगी? गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी और सीलेंटेरॉन दिखेगी, जो किससे रिजेंबल कर रही है? हमारी एलिमेंट्री कैनाल से कर रही है। इतना क्लियर होगा हमें, ठीक।
देन इसके अलावा अगर हम इसके एक और यूनिक फीचर की बात करें तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है बेटा आपका मेटाजेनेसिस, जिसको आप क्या बोलते हो ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। कि हमने बोला हमारे coelenterata में दो तरीके की फॉर्म प्रेजेंट है, एक है पॉलिप फॉर्म और दूसरी क्या है आपकी मेड्यूसा फॉर्म। तो यहाँ पे क्या होगा बच्चे आपका कि जो हमारी पॉलिप फॉर्म है, पॉलिप फॉर्म जनरली किस में कन्वर्ट होगी आपकी मेड्यूसा फॉर्म में, एंड मेड्यूसा फॉर्म किस में कन्वर्ट हो सकती है आपकी पॉलिप फॉर्म में। कैसे? जो आपका पॉलिप वाला है ये क्या करेगा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके क्या बनाएगा, मेड्यूसा बनाएगा। एंड जो आपका मेड्यूसा है ये क्या करेगा आपका यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके क्या बना देगा, पॉलिप फॉर्म का फॉर्मेशन कर देगा। तो इस कैरेक्टरिस्टिक को आप क्या बोलते हो, मेटाजेनेसिस, या फिर आप क्या बोलते हो ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। ये आपका बेसिकली किस में मिलेगा आपके ओबेलिया, है ना, ये किसका एग्जाम्पल है आपके coelenterata का एग्जाम्पल है, किस में मिल रहा है आपके ओबेलिया में मिल रहा है। डायग्राम में भी अगर हम देखें बच्चे यहाँ पे तो क्या था आपका यहाँ पे कि जो हमारी पॉलिप फॉर्म है, पॉलिप फॉर्म ने क्या किया आपका यहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किया एंड देन उसने क्या बना दिया आपके यहाँ पे मेड्यूसा फॉर्म का फॉर्मेशन कर दिया। तो इसको आपने क्या बोला, मेटाजेनेसिस और ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ठीक है। इसके अलावा आपके जो कुछ आपके जो सीलेंट्रेट्स हैं, सीलेंट्रेट्स में आपका बेटा क्या प्रेजेंट होगा, आपका स्केलेटन प्रेजेंट होगा, जो किसका बना हो सकता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट का। जिन सीलेंट्रेट्स में कैल्शियम कार्बोनेट का स्केलेटन प्रेजेंट होता है उनको आप क्या टर्म दे देते हैं यहाँ पे, corals, है ना। आप उनको क्या बोलते हैं, corals. किसमें मिलेंगे, सी में मिलेंगे। जनरली आपने देखा भी होगा, टीवी में देखा होगा, है ना, कि आपके यहाँ पे क्या है सीलेंट्रेट जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट का आपका क्या प्रेजेंट है, स्केलेटन प्रेजेंट है, उसको आपने क्या बोल दिया बच्चे यहाँ पे, corals बोल दिया है। तो आप अगर अब coelenterata के एग्जाम्पल्स की बात करो तो अब तो आपको याद हो गए होंगे कौन-कौन से एग्जाम्पल आपके मेन है। एक आपका आ गया हाइड्रा, ठीक है, जो पॉलिप फॉर्म का है। दूसरा आपका क्या आ गया बेटा यहाँ पे ऑरेलिया, जो jellyfish है आपका मेड्यूसा फॉर्म। इसके अलावा अभी आपने पढ़ा ओबेलिया, जिसमें आपका क्या प्रेजेंट है, मेटाजेनेसिस प्रेजेंट है। एंड इसके अलावा आपका क्या आ जाएगा बेटा यहाँ पे फाइसेलिया, जिसको आप क्या बोलते हो, पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, कॉमन एग्जाम्पल हो जाएंगे किसके, आपके coelenterata के। तो आपने coelenterata में बेटा यहाँ पे क्या क्या पढ़े अपने, बेसिकली आपने क्या पढ़े, अपने जनरल कैरेक्टरिस्टिक पढ़े, as well as unique features आपने रीड आउट किए, ठीक है। आपने इसके एग्जाम्पल देखे कि क्या क्या आपका, जैसे गॉर्गोनिया है, मिएंड्रिना है, इसके अलावा आपका फाइसेलिया, पैनेटुला, हाइड्रा, ओबेलिया, ऑरेलिया, ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं आपके coelenterata के एग्जाम्पल हैं जो हमारी एनसीईआरटी में मेंशन कर रखे हैं।
ठीक, अब इसी coelenterata की तरह आपका एक और फाइलम आता है जो क्या है आपका phylum ctenophora. पहले तो हमने पॉरीफेरा डिस्कस किया था, सबसे पहला फाइलम, इसके बाद क्या है आपका coelenterata आया। अब तीसरा जो फाइलम है बच्चे आपका, ये क्या है आपका यहाँ पे phylum ctenophora. Phylum ctenophora की अगर आप बात करो तो इनका एक कॉमन नेम है, आप इन्हें बेसिकली क्या-क्या बोल देते हो, या तो आप इन्हें क्या बोलोगे बच्चे यहाँ पे सी वॉलनट बोलोगे, या फिर आप इनको यहाँ पे क्या बोलते हो comb jellies बोलते हो, है ना, सी वॉलनट, सी गूसबेरीज, या फिर आप क्या बोलते हो इनको यहाँ पे अपना, अ, comb jellies बोलते हो, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम इनके यहाँ पे जनरल कैरेक्टरिस्टिक को। सबसे पहले अगर आप इसकी हैबिट एंड हैबिटेट की बात करूँ तो ये कैसे होंगे, एक्सक्लूसिवली मराइन। एक्सक्लूसिवली मराइन का मतलब क्या है कि जितने टीनोफोर्स हैं सारे कैसे वाटर में प्रेजेंट होंगे, सी वाटर में प्रेजेंट होगा, कोई भी आपको फ्रेश वाटर फॉर्म नहीं मिलेगा। आपने पॉरीफेरा पढ़ा था, coelenterata पढ़ा था, दोनों जगह प्रेजेंट है। मेनली तो क्या है मराइन है, लेकिन कुछ आपके फ्रेश वाटर फॉर्म भी थे। लेकिन आपके जो टीनोफोर हैं ये आपके कैसे होंगे, सारे के सारे मराइन वाटर में ही होंगे, कोई भी फ्रेश वाटर में प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। इसके अलावा ये कैसे होंगे, solitary and pelagic, that means क्या है, ये कैसे होंगे आपके सिंगली प्रेजेंट होंगे, ये कभी भी आपका कॉलोनीज में प्रेजेंट नहीं होंगे। Then level of organisation की बात करो तो इसमें भी क्या प्रेजेंट होगा, टिश्यू लेवल। जैसे आपने coelenterata में पढ़ा था अपना टिश्यू लेवल था, इसमें भी क्या होगा, ctenophora में भी टिश्यू लेवल होगा कि यहाँ पे आपका जो सेल सेम टाइप के फंक्शन कर रही है वो क्या बना देगी, टिश्यू बना देगी। Then symmetry की अगर आप बात करो तो कैसी symmetry है बच्चे आपकी, रेडियल symmetry, कि अगर आप organism की बॉडी को कहीं से भी कट कर रहे हो, आप उसको हॉरिजॉन्टल कट कर रहे हो, वर्टिकल कट कर रहे हो, डायगोनल कट कर रहे हो, आपको क्या मिलेगी, टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे एक थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हमारी symmetry में हो जाता है। जनरली तो आप क्या बोलते हो कि कैसे symmetry आपकी है, रेडियल symmetry है, लेकिन यहाँ पे आपको इसके अलावा एक मॉडिफिकेशन और मिलता है, bi radial symmetry. Bi radial symmetry का मतलब क्या हुआ, बाई मतलब दो, कि अगर आप organism की बॉडी को केवल दो प्लेन से कट करोगे तभी आपको क्या मिलेंगे, टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे। ये रेडियल symmetry का ही क्या है, एक मॉडिफिकेशन है, ठीक है। तो अगर आपके पास एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि in coelenterata which type of symmetry is present, और आपके पास ऑप्शन में क्या गिवन है, radial symmetry, bilateral symmetry, asymmetrical और नन ऑफ the above, तो आपका आंसर क्या चला जाएगा, रेडियल symmetry चला जाएगा। लेकिन अगर एग्जामिनर ने वहां पे बाई रेडियल symmetry भी दिया है तो आपका मोर अप्रोप्रिएट क्या होगा, बाई रेडियल symmetry होगा। क्लियर होगा इतना पॉइंट हम सबको, ठीक है। Then next अगर हम बात करें आपकी जर्म लेयर की, तो जो हमारे टीनोफोर्स हैं ये भी कैसे होंगे, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल होंगे। आपके coelenterata भी कैसे थे, डिप्लोब्लास्टिक थे, ये भी कैसे हैं आपके डिप्लोब्लास्टिक, मतलब केवल दो जर्म लेयर है।
एक एक्टोडर्म है और दूसरी क्या है, एंडोडर्म है। देन सीलोम की अगर आप बात करो तो ये कैसे है, ए सीलोमेट, मतलब यहाँ पे भी बॉडी कैविटी क्या होगी, एब्सेंट होगी, इनमें भी बॉडी कैविटी नहीं प्रेजेंट है। देन डाइजेस्टिव सिस्टम की आप बात करो तो कैसा है, इनकम्प्लीट। अब तो हमें मतलब समझ आ गया होगा, इनकम्प्लीट का मतलब क्या है कि केवल एक ही ओपनिंग है जिससे खाना भी खा रहे हैं और एक्सक्रीशन भी कर रहे हैं, तो यहाँ पे केवल एक ओपनिंग हुआ। इसके अलावा यहाँ भी जो डाइजेशन होगा बच्चे वो कैसा होगा, intracellular as well as extra cellular digestion, मतलब थोड़ा डाइजेशन सेल के अंदर होगा और बाकी का डाइजेशन सेल के बाहर होगा। क्लियर होगा। Coelenterata में भी ऐसे ही था, एज वेल एज Ctenophora में भी ऐसे ही था, दोनों एक दूसरे से काफी ज्यादा रिजेंबल करते हैं, ठीक है। देन रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर आप बात करो बेटा तो रेस्पिरेटरी सिस्टम यहाँ पे क्या होगा, एब्सेंट होगा। अगेन एब्सेंट है तो कैसे आपका रेस्पिरेशन हो रहा होगा यहाँ पे, through the general body surface. यहाँ कैसे होगा आपका, बॉडी सरफेस के थ्रू होगा। एंड अगर आप प्रोसेस की बात करो तो कौन सी प्रोसेस के थ्रू होगा बेटा आपका, ये डिफ्यूजन के थ्रू होगा। कौन सी प्रोसेस है, डिफ्यूजन के थ्रू है। सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ भी क्या है, एब्सेंट है। आपके Coelenterata में भी एब्सेंट था, Ctenophora में भी क्या है, एब्सेंट है। देखो कंपैरिजन करके पढ़ रहे हैं ना, बहुत इजीली आपको चीजें रिमेंबर हो जाएंगी, ठीक है। देन रिप्रोडक्शन की अगर आप बात करो तो यहाँ पे केवल कैसा रिप्रोडक्शन होगा बेटा आपका, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। Coelenterata, पोरीफेरा दोनों में एसेक्सुअल भी था एज वेल एज सेक्सुअल भी था, बट जो Ctenophora है यहाँ पे केवल कैसा रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। यहाँ एसेक्सुअल फॉर्म एब्सेंट होगी, ठीक है। कैसे होंगे, हर्माफ्रोडाइट, मतलब मेल एंड फीमेल दोनों एक ही इंडिविजुअल में प्रेजेंट है। इसके अलावा फर्टिलाइजेशन की बात करो तो कैसा फर्टिलाइजेशन है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, कि जो स्पर्म और एग का जो फ्यूजन होना होगा वो बॉडी के बाहर होगा, किस में होगा, वाटर में होगा। मीडियम क्या है, वाटर है हमारे लिए। एंड डेवलपमेंट की अगर आप बात करो तो कैसा डेवलपमेंट है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। दैट मीन्स इसकी लाइफ साइकिल में एक लार्वा आपका प्रेजेंट होगा ही होगा। तो ये क्या थे आपके यहाँ पे Ctenophora के जनरल कैरेक्टरिस्टिक थे। नाउ इसके अगर हम यहाँ पे यूनिक फीचर्स की बात करें तो जो हमारे टीनोफोर्स हैं, टीनोफोर्स में क्या यूनिक फीचर है कि यहाँ पे आपकी 8 external rows of ciliated comb plates होती है, जो किस में हेल्प करेगी, लोकोमोशन में हेल्प करेगी। क्या बोला बच्चे आपने यहाँ पे कि जो आपके टीनोफोर्स हैं इसकी बॉडी में आप ये देख रहे होंगे कि यहाँ पे क्या है, आपकी इस तरीके की क्या प्रेजेंट होंगी, आपकी प्लेट्स प्रेजेंट होगी, जिसमें क्या प्रेजेंट है आपके, ये सीलिया प्रेजेंट है। ये सीलिया क्या करेंगे, लोकोमोशन में हेल्प करेंगे। वाटर में क्या करेंगे, आपका जो organism है वो फ्लोट कर पाए, मूव कर पाए, उसमें कौन हेल्प कर रहा है, आपकी कॉम प्लेट्स हेल्प कर रही है। इसीलिए आपने जो टीनोफोर्स है इनको क्या टर्म दिया और comb jellies बोला है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया होगा हमें।
इसके अलावा जो नेक्स्ट आपका यहाँ पे यूनिक फीचर है वो क्या है बच्चे आपका यहाँ पे बायोल्यूमिनिसेंस की जो आपका ऑर्गेनिज्म है इसकी बॉडी क्या करती है, लाइट एमिट करती है, लाइट बनाती है, जो इसकी वजह से हमें जो ये ऑर्गेनिज्म है चमकता हुआ दिखता है, तो ये आपके टीनोफोर्स में मिलती है। इसके अलावा ये आपकी एक और जगह मिलती है, आपने जुगनू देखे होंगे है ना, रात को जो चमकते हैं वो भी क्या करते हैं, बायोल्यूमिनिसेंस आपका शो करते हैं, उनकी बॉडी भी क्या करती है, लाइट एमिट करती है। तो देखो आप डायग्राम में ही अगर इनका पिक्चर ही देख रहे होंगे यहाँ पे, तो ये कैसे दिख रहे हैं आपको, बहुत ज़्यादा चमकीले दिख रहे हैं। किसकी वजह से है आपकी, क्योंकि इसमें कौन सी प्रॉपर्टी प्रेजेंट है, बायोल्यूमिनिसेंस आपका प्रेजेंट है। तो आपने यहाँ पे दो यूनिक फीचर पढ़े, एक क्या पढ़ी कि आपकी क्या प्रेजेंट है, कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है, और दूसरा आपने क्या पढ़ा अपना यहाँ पे बायोल्यूमिनिसेंस पढ़ा। तो यहाँ पे आपके केवल दो मेन एग्जाम्पल आते हैं बेटा। कौन कौन से दो मेन एग्जाम्पल आते हैं आपके, एक तो आ जाता है बच्चे आपका यहाँ पे टीनोप्लाना जो हमारी ncert में गिवन है, और दूसरा आपका यहाँ पे आ जाता है बेटा आपका प्लूरोब्रैकिया। आपके केवल ये दो मेन एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, किसके लिए, अपने phylum ctenophora के लिए। तो बेटा आज के लेक्चर में हमने क्या डिस्कस किया, एक तो phylum coelenterata डिस्कस किया और दूसरा phylum ctenophora डिस्कस किया। दोनों के ही हमने आपके जनरल कैरेक्टरिस्टिक भी डिस्कस किए, एज वेल एज हमने इसके यूनिक फीचर्स को भी डिस्कस किया। तो हम चैप्टर कौन सा लेके चल रहे हैं, animal kingdom लेके चल रहे हैं, जिसमें आपका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन हो गया है, पॉरीफेरा हो गया, और आज आपने अपने दो फाइलम और डिस्कस कर लिए, coelenterata एंड Ctenophora. आपको क्या करना है बच्चे, हमने क्लास पढ़ लिया, अब क्या करोगे, ncert उठाओगे, ncert में चीज़ों को वापस से रीड आउट करोगे। कोई डाउट होता है तो आप चैट बॉक्स में अपना पूछ सकते हो, ठीक है। एंड इससे रिलेटेड जितने आपके क्वेश्चंस है, पी वाई क्यूज है, या आप कुछ भी अगर सॉल्व कर रहे हो स्टडी मटेरियल, वो क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे। तो आप इसके लिए क्या करोगे, सबसे पहले अपनी ncert को पढ़ोगे, ठीक है। तो थैंक यू सो मच बेटा, like and subscribe our channel, thank you.